नमस्कार, this is Arjun and welcome to study 91। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं 2020 के पार्ट टू की। तो 2020 के क्वेश्चन पेपर को हम सॉल्व करने वाले हैं। एसबीआई प्री के एग्जाम्स की बात करें हम तो यहाँ पर पी वाई क्यूज की सीरीज में आप लगातार देख रहे हैं कि क्वेश्चन को हम किस तरीके से सॉल्व करते हैं, और अगर आप लगातार ऐसा करते हैं तो आप पाएंगे कि आपकी स्पीड भी मेंटेन हो रही होगी। आप चलिए हम लोग बिना देरी किए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। बट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि जितने भी क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं सेम उसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपको जितने भी प्रीवियस ईयर हैं उनको सॉल्व जरूर करना है, उसी तरीके के मॉडल पेपर पर भी आपको काम करने की जरूरत है। सो, यहाँ पर हमने पहला क्वेश्चन जो लिया है, पहला क्वेश्चन देखो डायरेक्शन का है। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। हम्म चलिए देखिए पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। सो, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि पॉइंट ई इज इन, ये हमें आगे स्पेस है तो हम इसी पर करेंगे। कह रहा है कि पॉइंट ई, कह रहा है कि point E is in 15 metre north of point D. तो भाई देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि क्वेश्चन में कह रहा है कि पॉइंट डी से नॉर्थ में, आप सबको नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट ये पता होना चाहिए। ऊपर की तरफ नॉर्थ होगा, नीचे की तरफ साउथ होगा, राइट में ईस्ट होगा, लेफ्ट में वेस्ट होगा। तो पॉइंट डी के नॉर्थ में हमें जाना है 15 मीटर, पॉइंट डी के नॉर्थ में 15 मीटर हम चले गए, ठीक है, 15 मीटर चले गए तो हमको कौन मिलेगा, ई मिलेगा, ठीक है। पॉइंट डी के नॉर्थ में 15 मीटर पर कौन मिला, ई मिल गया। आगे कह रहा है कि point F is in 20 metre north of point C. अब देखो इससे उसका कुछ नहीं मिल रहा है, एफ और सी का कुछ नहीं मिल रहा, तो इसको हम अलग से बना लेते हैं। तो आप देखो क्वेश्चन में आगे देख लेते हैं कौन किससे कनेक्टेड है। तो पॉइंट पी और पॉइंट ए दिया है, पॉइंट एफ है तो कनेक्टेड है एफ, तो हम पहले एफ वाले को बनाएंगे। तो एक काम करते हैं, ये वाला जो डेटा है, ये वाला डेटा अभी आप रख लो, ठीक है। हो सकता है कि लास्ट में ये कनेक्ट हो जाए क्योंकि लास्ट में हमको यहाँ पर ई मिल रहा है। तो चलो ये वाला डेटा अभी आप इसको ऐसे ही रख लो। क्वेश्चन में कह रहा है कि point F is in 20 metre north of point C. तो ध्यान रखो पॉइंट सी से 20 मीटर नॉर्थ जाना है, कितना जाना है, 20 मीटर नॉर्थ जाना है। तो आपको कौन मिलेगा, तो पॉइंट एफ मिलेगा। कौन मिलेगा, पॉइंट एफ। तो हमने ये बना लिया यहां पर कि point F is in 20 metre north of point C. Clear. आगे क्वेश्चन में कह रहा है कि point A is in 35 metre east of point F. तो एफ के ईस्ट में जाओ, कितना जाना है, 35 जाना है। कितना जाना है, 35। अब आपको कौन मिलने वाला है यहां, तो यहां मिलेगा ए।
कौन मिलेगा? A. Point A is in 35 metre east of point F. चलो आगे कह रहा है कि point P is in 25 metre south, 25 metre south of point A. तो पॉइंट ए के 25 मीटर साउथ जाना है। तो अब देखो जैसे आप आओगे इसके बराबर आपको ध्यान रखना है कि इसके बराबर जो होगा, इसके बराबर वो 20 हो जाएगा। इसके बराबर कितना है तो ये 20 है, तो बट आपको और आगे जाना है कितना, तो 5। तो ये आपको याद रखना है कि ये 20 है और ये 5 है, हो गया 25। ठीक है, हम अभी डिवाइड कर ले रहे हैं क्योंकि आगे इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो हमने डिवाइड कर लिया। अब यहां पर कौन मिल जाएगा, तो पॉइंट पी मिल जाएगा। कौन होगा यहां पर, तो पॉइंट पी। तो देखो पॉइंट पी हो गया, point P is in 25 metre south of point A, 25 metre south point A. आगे कह रहा है point E is in 20 metre east of point P. Point P के ईस्ट में जाना है 20 मीटर, तो ईस्ट में हम चले गए कितना भाई 20 मीटर। अब कौन मिल गया 20 मीटर पर, तो पॉइंट ई मिल गया। कौन मिल गया, पॉइंट ई मिल गया। अब आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ठीक है, अब वो ले लो ऊपर वाला पॉइंट जो हमने स्किप किया था। ये कह रहा है कि point E is in 15 metre north of point D. E जो है वो 15 मीटर नॉर्थ में है, किसके, पॉइंट डी के। किसके, पॉइंट डी के। तो ये भी हमने बना लिया, ठीक। तो इसी पर अब देखो क्वेश्चन बनेंगे। क्वेश्चन पहला जो आ रहा है वो कौन सा आ रहा है, ये क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है पहला, इसका आंसर आप करो। देखो आप इसमें कह रहा है what is the direction of point F with respect to point P. तो पॉइंट पी के रिस्पेक्ट में पॉइंट एफ का डायरेक्शन पूछ रहा है। तो भाई देखो पॉइंट पी तो यहां है और पॉइंट एफ यहां है, तो डायरेक्शन आपका कौन सा होगा, डायरेक्शन तो ये होगा। पॉइंट पी के रिस्पेक्ट में डायरेक्शन एफ का चाहिए, तो पी के रिस्पेक्ट में डायरेक्शन कौन सा बनेगा यहां पर, ध्यान रखो ऊपर की तरफ नॉर्थ होता है, लेफ्ट साइड में क्या होगा, वेस्ट होगा, तो ये बनेगा नॉर्थ वेस्ट। तो आपका आंसर भी क्या हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट, राइट। आंसर क्या हो गया, नॉर्थ वेस्ट हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, अब देखो यहां पर four of the following five, four of the following five, जब इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं इसका मतलब है कि इस तरीके के क्वेश्चन ये क्लासिफिकेशन है। ये क्या है, ये ऑड वन आउट है। क्या है ये, ऑड वन आउट है। ऑड वन आउट में हमें छांटना होता है कि इस पांच में से चार जो है एक दूसरे के समान होंगे, एक दूसरे से समान होंगे, कुछ ना कुछ सिमिलरिटीज होंगी, एक अपने आप अलग हो जाएगा। यहां सिमिलरिटीज कैसी होंगी, तो यहां डायरेक्शन को लेके होंगी, उनकी पोजीशन को लेके होंगी। देखो आप, हमें यहां पर लेना है सीपी है और एई, तो हम इनको चेक करेंगे। पहले सीपी को चेक कर लो, सीपी का क्या मतलब है यहां पर। देखो सीपी का यहां पर क्या मतलब है, हम चेक कर लेते हैं।
सी पी, अगर देखो सी यहां है और पी यहां है, तो सी से अगर आप पी का डायरेक्शन देखोगे तो डायरेक्शन कौन सा आ रहा है भाई, सी और पी का डायरेक्शन कौन सा आ रहा है, तो सी से पी का डायरेक्शन, ये ध्यान रखना, सी से पी का डायरेक्शन आएगा साउथ ईस्ट। क्या आएगा, साउथ ईस्ट। देख लेते हैं, सी पी है, ए ई है, ए सी है, हम यहां पर लिख लेते हैं, ए ई है, ए सी है, और कौन है, ए ई है, ए सी है, और P D F E, P D और एफ ई। अभी यहां पर हम देख लेंगे आराम से, ठीक है। अब देखो हमने सीपी का देख लिया, सी से पी का डायरेक्शन क्या है, साउथ ईस्ट है। ए से ई देख लो, अभी देखो ए से ई देखोगे तो उसका भी डायरेक्शन कौन सा है, साउथ ईस्ट है। डायरेक्शन क्या मिल रहा है, साउथ ईस्ट मिल रहा है। ए से सी देख लो, ए से अगर आप सी देखोगे, ये देखो ए से जब सी देखोगे तो इसका डायरेक्शन जो मिलेगा वो साउथ वेस्ट मिलेगा। डायरेक्शन क्या मिलेगा, साउथ वेस्ट। पी से डी देख लो, पी कहां है भाई, पी यहां है, ठीक है। तो पी से अगर आप डी देखोगे, डी यहां है, तो ये भी क्या मिलेगा, साउथ ईस्ट मिलेगा, ठीक है। और देखो एफ से ई देखना है तो एफ यहां है, ई यहां है, एफ से ई देखोगे तो जो डायरेक्शन मिलेगा वो भी मिलेगा साउथ ईस्ट। अब आप ही बता दो आंसर क्या होगा, ठीक है। बहुत क्लियर है यहां पर आंसर, बिल्कुल। यहां पर अगर आप देखेंगे तो आंसर कौन सा आएगा भाई, ये भी साउथ ईस्ट है, ये भी साउथ ईस्ट है, ये भी साउथ ईस्ट है, ये भी साउथ ईस्ट, तो आंसर आपका ये होना चाहिए ए सी, उसका आ रहा है साउथ वेस्ट। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करते हैं, आंसर आपका बनेगा ए सी। ए सी कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी में है, ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। मैक्सिमम लोग इस क्वेश्चन को गलत कर देते हैं, ध्यान रखिएगा। देखो आप नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाओ, इसी का नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि point X is 20 metre south of point C, point X 20 metre south of point C. तो ध्यान रखो अब उसी में हमें ऐड करना पड़ेगा, पॉइंट एक्स जो है 20 metre south of point C, point X 20 metre south of, यहां से 20 metre south of point C. चलो एक्स जो है 20 मीटर साउथ हो जाए, ये पर्टिकुलर उस क्वेश्चन के लिए है। Point X is 20 metre south of point C, then what is the total distance, what is the total distance between point X and point D. तो एक्स और डी के बीच में टोटल डिस्टेंस बतानी है, एक्स और डी के बीच में टोटल डिस्टेंस बतानी है। तो एक्स और डी के बीच में टोटल डिस्टेंस आप बताओ भाई क्या होगा टोटल डिस्टेंस। देखो 20 मीटर ये आया है, कितना आया है, 20 मीटर। अब टोटल डिस्टेंस ये पूछ रहा है, पहले देख लो ऑप्शन किस तरीके का है। तो ऑप्शन किस तरीके का है, ऑप्शन में 40 है, 35 है, 55 है, 85 है और 65 है, ठीक है। अब यहां पर देखो, जब टोटल डिस्टेंस की बात होती है, एक तो आपसे पूछता है मिनिमम डिस्टेंस बताइए, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बताइए, ठीक है, इनिशियल पॉइंट से डिस्टेंस बताइए, ठीक है। अब जो डिस्टेंस पूछता है तो मिनिमम पूछता है तो वो सीधे सीधे पूछता है। कैसे पूछता है, सीधे सीधे। बट यहां नहीं, यहां टोटल पूछ रहा है, तो हम क्या करने वाले हैं, हम देखो क्या करेंगे, सबको जोड़ लेंगे। 20 कैसे जोड़ेंगे, देखो आप, हम यहां सबको जोड़ने वाले हैं। तो ये यहां से एक्स से डी पूछ रहा है ना, तो 20 हो गया, प्लस 20 और ले लो, प्लस 35 ले लो, प्लस ये यहां से यहां तक कितना हो गया, 25 है, कितना है 25, 20 और 5 25, और ये हो गया 20 और ये हो गया 15। सबको ऐड कर लो, कितना हो जाएगा, देखो 20, ये 40 हो गया, 40 और 20 60 हो गया, 60 और 20 कितना हो गया 80, 80 20 कितना हो गया 100, 100 और 35 कितना हो गया 135, कितना हो गया 135। क्या आपका आंसर 135 आ रहा है? ठीक है, तो 135 तो ऑप्शन में है नहीं। अब 135 ऑप्शन में नहीं है तो हमें तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करना पड़ेगा। अब इसके अकॉर्डिंग देखो टोटल डिस्टेंस ऐसे ही होता है, ठीक है। अब अगर आप इसके अकॉर्डिंग आंसर करोगे तो आंसर कैसे करोगे आप, ठीक है। तो बाकी भी देख लो कैसे बनने वाला है। तो भाई ऐसे तो 135 आएगा अगर आप टोटल डिस्टेंस लेके चलोगे तो, ठीक है। बट एक और तरीका है, तो मान लो आपने ऐसे ले लिया यहां से यहां, अगर आप ऐसे लोगे तो 20 ये हो जाएगा, ये 5 हो गया, 20 और 35। अब ये भी चेक कर लो आप, 20 प्लस 35, ठीक है, और प्लस कितना हो गया, ये हो गया 5, प्लस कितना हो गया, ये हो गया 20, प्लस कितना हो गया, ये हो गया 15, ठीक है, प्लस कितना हो गया, ये 15 हो गया। अब यहां पर ध्यान देना, 20 20 कितने हो गए, तो 20 20 आपका हो गया 40, और 40 और 20 कितना हो गया 60, और 60 और 5 65 और 30 कितना हो गया, 65 और 30, ठीक है, 95, कितना हो गया 95। अब यहां पर ध्यान देना, यहां पर भी ऐसे भी आंसर आपका बन नहीं रहा है, यहां पर भी आंसर क्या नहीं हो रहा है, यहां पर भी आंसर आपका बन नहीं रहा है। अब ऐसे आंसर नहीं बन रहा है तो फिर आप क्या करने वाले हो, अब यहां पर ध्यान देना, अब ऐसे भी आंसर नहीं बन रहा है तो आप क्या करोगे, अब भी ये सारी चीजें आप चेक करोगे, ठीक है। अब इसका मतलब एक दूसरा भी तो रास्ता है जिससे आप क्वेश्चन को कर रहे होगे। देखो ये 20 हो गया था तो ये कितना हो गया, यहां ध्यान देना, ये 20 है, ये वाला 20 है, ये है। अब यहां से हम ऐसे भी तो आ सकते हैं, ये ऐसे भी तो आ सकते हैं, ठीक है। अब ऐसे अगर आप देखोगे तो ऐसे आंसर कितना बनेगा, तो भाई देखो ये वाला कितना है, ये 5 है, ये 5 है। अगर आप यहां से 5 निकालोगे तो ये बचेगा 15, कितना बचेगा 15। अरे हम लोग भी देखो यहां पर ध्यान दो एक मिनट, यहां पर सी था ना, ये देखो ये 5 है और ये है 20, ठीक है, ये है 15, तो इसके बराबर है, सिंपल है, इसके क्या है बराबर है। अब यहां पर टोटल डिस्टेंस जो पूछ करके वो कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है, तो आपको ये वाले डिस्टेंस ले लेनी है। अब ये अगर आप डिस्टेंस ले लोगे, क्योंकि 20 है तो 15 और 5 20 हो गया, ये बराबर हो गया, ठीक है। तो ये वाली डिस्टेंस, ये हो गया आपका 35, कितना हो गया 35, प्लस कितना हो गया 20, प्लस कितना हो गया 20 हो गया, 35 और 20 कितना हो गया 55। अब देखो यही होगा, ये आंसर आपका कौन सा है, ये आंसर आपका शॉर्टेस्ट है, क्या है शॉर्टेस्ट है। जबकि इसमें देखो शॉर्टेस्ट लिखा नहीं है, क्या नहीं लिखा है, शॉर्टेस्ट लिखा नहीं है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप करोगे आंसर। तो यहां पर क्या है 55, देख लो आप 55 ऑप्शन में है, 55 ऑप्शन में है, तो यहां पर क्या हो गया आपका आंसर हो गया, आपका आंसर कितना हो गया 55 हो गया। यहां पर पॉइंट ध्यान देना, यहां पर मिस्टेक कहां हो रही है, टोटल डिस्टेंस आपसे पूछ रहा था, तो टोटल डिस्टेंस में आप ध्यान रखिए आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है, जिस तरीके से हम लोगों ने चेक किया आपको चेक करना पड़ेगा, क्योंकि टोटल डिस्टेंस में अभी बाकी कोई आ नहीं रहा, तो वो आता तो हम उसी को आंसर करते, ठीक है। तो यहां पर ध्यान देना ये कैसा है, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, यहां पर भी क्या है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, राइट। तो चलिए यहां पर आंसर आ गया 55। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये बिल्कुल नंबर से रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है, नंबर से रिलेटेड है। तो ये इसकी सीरीज है, आप समझ लो, ठीक है। तो यहां पर कह रहा है कि ध्यान रखो, यहां पर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ये कुछ नंबर दिए गए। अब इससे क्वेश्चन नंबर यहां पर 4 है, यहां पर, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 4 है, ये कोई ऐसा नंबर नहीं है, ध्यान रखना। अब इस क्वेश्चन में जो कह रहा है ध्यान रखो, कह रहा है what is the sum of, ठीक है, क्या कह रहा है, what is the sum of third digit of second number, third digit of second number. एक चीज यहां समझना जरूरी है, वो है ये कि भाई डिजिट किसको बोलते हैं और नंबर। ये जो लोग अभी ज्यादातर लोगों को तो ये बात पता है, लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है। ये जो है मान लो 469, ठीक है, 469, 469, 469 क्या है, वो नंबर है। अब 469 ये क्या है, डिजिट है। तो कभी-कभी क्वेश्चन में ये ध्यान रखना, डिजिट और नंबर का यूज कर रहा होगा, अगर गलती से आपने डिजिट को नंबर समझ लिया, नंबर को डिजिट, तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। अब इसमें क्वेश्चन में कह रहा है what is the sum of the third digit of the second number, of the second number.
फ्रॉम लेफ्ट एंड, अब देखो ध्यान रखना लेफ्ट कौन होता है, तो भाई लेफ्ट इधर है, ये है आपका लेफ्ट, ठीक है, ये है आपका लेफ्ट और ये है आपका राइट, ये है आपका राइट। अब कह रहा है कि लेफ्ट से किसको किसकी बात कर रहा है, ये कह रहा है कि लेफ्ट से सेकेंड नंबर का कौन सा डिजिट, थर्ड डिजिट। तो देखो सेकेंड नंबर ये है, तो ये है आपका थर्ड डिजिट, ठीक है, लेफ्ट से सेकेंड नंबर का थर्ड डिजिट। आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, हाँ ठीक है, what is the sum of the third digit of second number from left and second digit of third number and second digit of third number from right. अब राइट से राइट से आप देखो थर्ड नंबर कौन सा है, राइट से second digit of third number, तो भाई थर्ड नंबर कौन सा है, one one two three, third number इसका सेकेंड डिजिट कौन है, तो सेकेंड डिजिट आपका है एट, ठीक है। प्रॉपर आपको ये ध्यान रखना होगा क्योंकि क्वेश्चन इन दोनों का सम आपसे पूछ रहा है, तो सात और आठ का सम कितना होगा, तो होगा भैया पंद्रह, कितना होगा पंद्रह, तो आपका आंसर भी क्या बनेगा पंद्रह। प्रॉपर आपको ध्यान देना होगा यहां पर कि क्या पूछ रहा है, ठीक है, वैसे ही आपको करना है, आंसर यहां पर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। क्वेश्चन में कह रहा है कि the position of first and third digit of each of the number, ध्यान रखना यहां पर क्वेश्चन में कह रहा है कि if the position of first and third digit, first and third digit, ध्यान देना इसमें ये फर्स्ट डिजिट हो गया और ये थर्ड हो गया, first and third digit of the each of the number are interchanged. क्या करना है उसको, उसको इंटरचेंज करना है, यहां पर अदला बदली कर देना है, सिंपल बोले तो यहां पर हो गया फाइव और यहां पर हो गया सिक्स, ये सम में करना है, तो ये इस तरीके से क्वेश्चन में पूछ रहा है। आगे कह रहा है कि then which among the following is the highest number, तो ये कह रहा है कि भैया देखो हाईएस्ट नंबर कौन सा बनेगा। अब यहां पर सिंपल आपको याद रखना, क्या सचमुच में सबको चेंज करने बैठोगे तो नहीं, आप चेक कर लो कि लास्ट में किसका नम, किसका डिजिट जो है वो बड़ा है। तो आप देखो एक तो ये वाला दिख रहा है, कौन सा, एक ये दिख रहा है, इसमें लास्ट में नाइन है। अच्छा एक ये भी दिख रहा है कि लास्ट में नाइन है। सिंपल सा आपको समझना है कि भाई देखो ये बनाओगे तो नाइन सिक्स फोर बनेगा और ये बनाओगे तो नाइन एट वन बनेगा। अब आप ही बता दो कि क्या आंसर होगा। आंसर आपका बनेगा नाइन एट वन। अब नाइन एट वन क्या है, वन एट नाइन। तो ऑप्शन में आप ध्यान रखो वही लिखा रहेगा जो ओरिजिनल वाला नंबर है। तो ओरिजिनल वाला नंबर यहां पर ये लिखा हुआ है, ओरिजिनल वाला नंबर, वही आपका आंसर हो गया वन एट नाइन। वो आपका हाईएस्ट नंबर है, वो आपका क्या हो गया, हाईएस्ट नंबर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि if all the digit, all the digit, देखो डिजिट लिखा है, of the number, all the digit of the number arranged in the descending order within the number, within the number, ये जो नंबर है उसके अंदर आपको डिसेंडिंग ऑर्डर लगाना है, आप इसको लगाने मत बैठ जाना, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। अब इसमें क्वेश्चन में ये भी बोल दिया है कि लेफ्ट टू राइट। अब डिसेंडिंग ऑर्डर में कैसे लगाओगे, जैसे ये है तो देखो सिक्स है, फाइव है और टू है, लेफ्ट टू राइट हमने लगा दिया डिसेंडिंग ऑर्डर, कैसे लगा दिया, लेफ्ट टू राइट। तो वो वही कह रहा है कि ऑल, कह रहा है if all the digit in the number are arranged in the descending order within the number from the from left to right, then which among the following will be lowest number, will be lowest number after arrangement. अब बोल रहा है कि भाई देखो अरेंज तो आप कर लिए, लोवेस्ट नंबर कौन सा बनेगा, तो इसमें लोवेस्ट नंबर कौन सा होगा, तो सिंपल ये उसी तरीके का है, आप ध्यान रखना जैसे पिछला क्वेश्चन हमने किया था। तो अब देखो इसमें लोवेस्ट नंबर कौन बनेगा, अगर आप डिसेंडिंग ऑर्डर लगाओगे तो डिसेंडिंग ऑर्डर लगाओगे तो जिसका भाई नंबर, जिसमें नंबर छोटे होंगे तो वही बनेगा। अब जैसे देखो ये तो आपका लोवेस्ट नंबर तो नहीं बनेगा भाई, ये भी तो लोवेस्ट नंबर नहीं बनेगा, अब ये भी लोवेस्ट नंबर बनेगा क्योंकि आठ से स्टार्ट होगा, ये सेवन से स्टार्ट होगा तो ये भी नहीं बनेगा, सिंपल है आपका ही बनेगा 625। आंसर क्या आएगा 625, ये आपका क्या बन गया, आंसर बन गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है दूसरे सबसे छोटी संख्या के तीसरे अंक, दूसरी सबसे छोटी संख्या के तीसरे अंक, मतलब what is the product of third digit of the second lowest number, third digit of the second lowest number. अब यहां पर कह रहा है दूसरी सबसे छोटी संख्या, दूसरी सबसे छोटी संख्या के तीसरे अंक, अब सबसे छोटी संख्या, लेफ्ट राइट की बात नहीं कर रहा है, दूसरी सबसे छोटी संख्या का संख्या का तीसरा अंक, कौन सा अंक, तीसरा अंक। अब आगे कह रहा है कि दूसरी सबसे बड़ी संख्या के पहले अंक का गुणनफल क्या होगा। अभी कह रहा है कि what is the product of the third digit of the second lowest, third digit of the second lowest, और कह रहा है कि and first digit of the second highest. अब सेकेंड लोवेस्ट और सेकेंड हाईएस्ट ये आपको ढूंढना पड़ेगा, दूसरा सबसे छोटा और दूसरा सबसे, हाँ हाँ इसमें क्या है, दूसरा सबसे छोटा और दूसरा सबसे बड़ा, पहले वो नंबर ढूंढ लो। अब आप यहां पर देखो।
भाई पहला तो सबसे बड़ा ये है, ठीक है, और दूसरा सबसे बड़ा ये है, ठीक है। तो हमें सेकेंड हाईएस्ट तो मिल गया, कौन मिल गया? Second highest. अच्छा, अब सेकेंड लोवेस्ट कौन सा है? तो पहला तो देखो ये है, ठीक है, सेकेंड लोवेस्ट कौन है? सेकेंड लोवेस्ट में देखो पहला ये है और दूसरा आपका ये है, तो सेकेंड लोवेस्ट भी मिल गया और सेकेंड हाईएस्ट मिल गया। तो जो सेकेंड लोवेस्ट था उसका आपका थर्ड डिजिट चाहिए, कौन सा डिजिट चाहिए? थर्ड। तो लोवेस्ट वाले का third digit of the second lowest, तो सेकेंड लोवेस्ट का थर्ड डिजिट कितना है? एट है। कितना हो गया आपका? एट हो गया, ठीक। अब आप देखो, और सेकेंड हाईएस्ट का हमको चाहिए फर्स्ट डिजिट। सेकेंड हाईएस्ट का फर्स्ट डिजिट कौन सा है? तो वो है फोर। कितना है? फोर। और इन्हीं का हमको क्या करना है? इसी इन्हीं का करना है गुणा, राइट, मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो कितना आ जाएगा? आएगा थर्टी टू। ऑप्शन में चेक कर लो, आपका थर्टी टू आएगा, वो आपका हो गया आंसर। बिल्कुल कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, बिल्कुल कॉमन सेंस का है ये, बिल्कुल फ्री में नंबर देके जाएगा, बस आपको इस पर प्रैक्टिस करने की जरूरत है। बट आप ये मत समझना कि ये बहुत आसान है तो फिर इस पर प्रैक्टिस ना करें, सीधे एग्जाम में करें। तो सीधे एग्जाम में करोगे फंस फंस जाओगे आप। आप इन क्वेश्चन के जितने भी क्वेश्चन है, जितने भी पेपर मिल रहे हैं, उनको कम से कम आप दस बार करिए। देखिए आपको यहां पर कह रहा है कि प्रत्येक संख्या में से दो घटा दिया जाए, प्रत्येक संख्या में से घटाना है, ठीक है, अंक में से नहीं घटाना, ध्यान रखना किससे घटाना है, संख्या में से दो घटा दिया जाए। इस प्रकार बनी कितनी संख्याएं विषम संख्याएं होंगी। कह रहा है if second if two is subtracted from each number, two is subtracted, two is subtracted from each number, then how many number thus form are odd number. ठीक है, ये दो घटाना है, आप सिंपल सा समझो भाई, अगर हम दो माइनस करेंगे तो जो ऑड होगा तो ऑड ही रहेगा। आप चेक कर लो, अगर इसमें से हमने टू माइनस किया तो फोर सिक्स सेवन बनेगा, तो ये तो ऑड है। इसमें से करोगे तो नहीं बनेगा, क्यों? ये इवन, इवन से टू माइनस करोगे तो इवन ही आएगा, ऑड से टू माइनस करोगे तो ऑड ही आएगा। तो टू ही तो माइनस करना है, सभी नंबर में से माइनस करना है। किससे माइनस करना है? नंबर से, ठीक है, नंबर से माइनस करना है, डिजिट से नहीं करना है, ये पॉइंट ध्यान रखना है। अभी हमने क्या किया, तो आप देखो कितने बनेंगे, एक ये बन जाएगा, एक ये बन जाएगा, ये भी बन जाएगा, ये भी बन जाएगा, ठीक है। तो कितने बन जाएंगे इसमें? चार बनेंगे। कितने बनेंगे? चार। तो चार बनेंगे तो इसमें देखो मोर देन थ्री यहां पर ऑप्शन मिल रहा है, तो ये हमारा आंसर हो गया मोर देन थ्री। आंसर क्या बन जाएगा? More than three. Next question पर आ जाते हैं। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, तो देखो क्वेश्चन में यहां पर कह रहा है कि ये एक संख्या दी गई है, क्या दिया गया, ये संख्या दी गई है। कह रहा है कि ऐसे कितने अंक हैं, ऐसे कितने अंक हैं। देखो अंक बोले तो डिजिट, कितने ऐसे डिजिट हैं, ये संख्या पूरे इसमें डिजिट की बात कर रहा है। कह रहा है कितने ऐसे अंक हैं जो बाएं से दाएं आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर एक ही स्थान पर रहेंगे। It means how many such number numerals, how many such numerals are there in the number, there in the number, ये नंबर है, which will remain at the same position when arranged in ascending order from left to right. Ascending order मतलब बढ़ते हुए क्रम में आपको लगाना है। कैसे लगाना है? बढ़ते हुए क्रम में लगाना है। अगर आप ऐसा लगाते हो तो कितने ऐसे नंबर हैं जो अपने ही स्थान पर रहेंगे, यानी अनचेंज्ड होंगे, जिनकी पोजीशन चेंज नहीं होगी। कह रहा है रिमेन अनचेंज, राइट, एक ही स्थान पर रहेंगे। अब यहां पर देखो कैसे आप लगाओगे, तो यहां पर लिख लो आप, देखो आप, देखो सबसे पहले आप जीरो को लाएंगे, ठीक है, किसको लाए आप? जीरो को, तो भाई हमने जीरो को ले लिया है। इसके बाद आप वन तो है नहीं, टू है, तो आपने टू को ले लिया, ठीक है, तो टू को भी ले लिया, ठीक। आगे यहां पर जो दिया है इसके बाद आपने थ्री को ले लिया। देखो अभी वैसा मिल नहीं रहा है हमको। अब, अब देखो अगर हमने थ्री को भी ले लिया, थ्री के बाद अभी फोर को रखना है तो फोर को भी आपने रख लिया। फाइव तो है नहीं, सिक्स को आप रख लो, सिक्स को रख लिया। सिक्स के बाद सेवन रख लो, सेवन रख लिया। सेवन के बाद एट को रख लो, ठीक है, एट को रख लिया। एट के बाद आप किसको रखोगे भाई? फाइव को तो रखा नहीं, ये मिस्टेक कर दे, देखो यही सब गलती मत करना आप। ये देखो आप फोर के बाद फाइव को रखना था, फोर के बाद हमको फाइव को रखना था, ठीक है, तो हमने फाइव को रख लिया। अब फाइव के बाद हमको रखना है सिक्स को, तो हमने सिक्स को रख लिया। सिक्स के बाद रखना है सेवन को, सेवन को रख लिया। इसके बाद एट को, इसके बाद नाइन को। तो एक ही हमको मिलेगा जो अनचेंज्ड है, एक ही हमको मिल रहा है जो अनचेंज्ड है। बहुत इजी सा क्वेश्चन है, आप कर सकते हो। यहां पर क्या है, ऑप्शन सी, बट आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, नहीं तो ऐसे थोड़ी सी मिस्टेक हो सकती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर जो दिया गया है इसको आप जरा पढ़िए और बताइए कि आंसर क्या बनेगा। हम्म, देखिए क्वेश्चन में जो कह रहा है कि only one meaningful word with the first, third, fifth and eleventh. तो पहले देखो फर्स्ट कौन सा है, तो फर्स्ट है आपका आई, ठीक है। थर्ड कौन सा है, तो एच।
ठीक है, फर्स्ट थर्ड और फिफ्थ, तो वन टू थ्री फोर फाइव कौन है, आर, ठीक है। फिफ्थ के बाद कौन सा है भाई, इलेवेंथ, तो one two three four five six seven eight nine ten eleven कौन है, ई। अब इससे ये कह रहा है, ये कह रहा है कि मीनिंगफुल आपको वर्ड बनाना है। अब मीनिंगफुल वर्ड अगर एक बन गया, ठीक है, कितने बन गए, एक बन गए, तो which would be the third letter of the word, तो जो भी वर्ड आप बनाओगे उसका जो थर्ड लेटर होगा वो आपका आंसर होगा, ठीक। बट आगे क्वेश्चन में और कंडीशन है, क्वेश्चन में कह रहा है if more than one, more than one such word can be formed give Y. तो अगर आपने एक से ज्यादा बना लिया, ठीक है, आपने एक से ज्यादा बना लिया तो आंसर क्या हो जाएगा, वाई देना है। आंसर क्या होगा, वाई। आगे क्वेश्चन में कह रहा है कि if no such word can be form give Z, अगर आपने कोई नहीं बनाया तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, जेड। आंसर क्या हो गया, हो जाएगा जेड। तो अभी जल्दी से आप आंसर करो और बताओ मुझे आंसर क्या होना है, ठीक है। चलिए देखो, अगर आप पहला बनाओगे तो बन जाएगा हायर, राइट। पहला क्या बन रहा है, हायर। देखो एक तो आपका बन गया, एक आपका बन गया, ठीक है। अब जरा दूसरा बनाओ, तो दूसरा अगर आप बनाओगे तो आप ये बना सकते हो एच ए आई आर, ठीक है। तो ये देखो आपके दो बन रहे हैं, इसका मतलब आंसर क्या होना चाहिए, इसका मतलब आपका आंसर क्या होना चाहिए, तो आंसर आप देख लो। यहां पर जो कह रहा है, यहां पर जो कह रहा है वो कह रहा है कि अगर भाई एक से ज्यादा आपने बनाया तो आंसर क्या बनेगा, एक से ज्यादा आंसर आपने बनाया तो आंसर बनेगा वाई। अब इससे ज्यादा बनाने की जरूरत नहीं है, इससे ज्यादा बनाने की जरूरत नहीं है। आपका आंसर कितना बन गया, वाई, राइट। आपका आंसर यहां पर क्या हो गया, वाई हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। देखिए हम्म चलिए इस क्वेश्चन पर आ जाइए भाई। इसमें जो कह रहा है, इसमें कह रहा है कि eight persons, eight persons A B C D E F G H are buying some products one after another but not necessarily in the same order. कह रहा है कि at most two person are buying product before F. तो कह रहा है कि एफ के पहले दो लोग प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, एफ के पहले कितने खरीद रहे हैं, दो। अभी ऐसे आप समझ लो, मान लो कि हमने रख लिया इधर पहले हो गया और इधर हो गया बाद में, क्या हो गया इधर बाद में, तो हम ऐसे ऐसे बनाने वाले हैं, ठीक है। तो ये पहले हो गया और ये बाद में हो गया। तो एफ से पहले कितने लोग खरीद रहे हैं प्रोडक्ट, तो दो लोग खरीद रहे हैं। अच्छा टोटल कितने हैं, तो आठ हैं, तो हम आठ बना ही लेते हैं ये, ठीक है। हम कितने बना लेते हैं, आठ, ठीक है। देखो आप, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, छः सात हो गया, कितने हो गए भाई, one two three four five six seven, एक और बना लो, ठीक है, एट हो गए। अब इसमें जो कह रहा है वो कह रहा है कि एफ से पहले कितने लोग खरीद खरीद रहे हैं प्रोडक्ट, तो दो लोग, ठीक है। तो चलो भाई एफ इसका मतलब यहीं पर होगा, एफ से पहले कितने लोग खरीद रहे हैं इस प्रोडक्ट को, तो दो लोग खरीद रहे हैं। कितने खरीद रहे हैं, तो दो, ठीक है। तो एफ से पहले दो लोगों ने प्रोडक्ट खरीद लिया। आगे कह रहा है only one person is buying vitamin D and F. D और एफ के बीच में कितने हैं, तो केवल केवल एक लोग हैं। इसका मतलब है कि डी या तो इधर होगा या तो डी इधर होगा, अंदर नहीं बनाया हूं क्योंकि अब ये श्योर नहीं है। तो डी और एफ के बीच में केवल केवल एक लोग यहां पर प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। कितने खरीद रहे हैं, केवल केवल एक लोग। आगे कह रहे हैं कि C is buying just before F, C is buying just before F. अब देखो C is buying just before H है, C is buying just before H, तो देखो एच से एकदम पहले कौन होगा, तो सी खरीद रहा है। एच से पहले कौन खरीद रहा है, सी। कह रहा है कि one person is buying between C and D. अब सी और डी के बीच में एक लोग इस प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं। सी और डी के बीच में कितने खरीद रहे हैं, तो एक। अब सिंपल आप समझो, अगर आपने डी को यहां रखा तो सी और डी के बीच में कितने यहां पर खरीद रहे हैं, देखो सी और डी के बीच में वन पर्सन। अब सी और डी के बीच में अगर एक लोग खरीदेंगे तो हमने डी को अगर यहां रखा तो फिर सी को तो यहां रखना पड़ेगा, इसका मतलब डी वहां नहीं होगा, डी कहां होगा, यहां होगा। और जैसे डी यहां होगा तो यहां भी कौन नहीं हो सकता, सी नहीं हो सकता, इसका मतलब सी यहां होगा, राइट, इसका मतलब सी यहां होगा। अब यहां पर समझो हमने यहां पर डी को क्या किया, क्लियर कर लिया, राइट। तो अब यहां पर देखो आगे क्या कह रहा है, अगर सी यहां पर है तो एच कहां जाएगा, एच यहां रहेगा, ठीक है। तो यही तो कह रहा था कि ये C is buying just before H, यहां पर जो जस्ट बिफोर बोला है इसलिए हमने वहां पर बनाया है। आगे क्वेश्चन में कह रहा है कि A is buying just before E, A is buying just before E, A is buying just before E. अगर A is buying just before E है तो ये आसपास तो बैठेंगे, ठीक है, ऊपर नीचे बैठेंगे। तो आप ऐसे बनाओ, यहां पर ए को बना लेते हैं, यहां पर ई को, तो जस्ट बिफोर ई हो गया, ठीक है, A is buying just before E. आगे कह रहा है कि B is buying before G, B is buying before G. अब देखो B is buying before G after E, ठीक है, तो ई के बाद होगा, बी कहां खरीदेगा, ई के बाद, लेकिन जी से पहले। तो जी से पहले खरीद रहा है तो जी को आप यहां रख लो, और कौन खरीद रहा है भाई, तो ये बी है, राइट, कौन है, B. B is buying just before G, तो जस्ट नहीं बोला है यहां पर, बिफोर बोला है, तो यहां पर कौन हो गया, बी हो गया, और ई के बाद हो गया, आफ्टर ई, तो ई के बाद हो गया। तो ये पूरा पूरा बन गया है। पहला क्वेश्चन भी है यहाँ पर, पहला क्वेश्चन है how many person, how many person are buying their product after D. D के बाद कितने लोग खरीद रहे हैं? तो भाई कितने लोग खरीद रहे हैं तो बताओ भाई, वन टू थ्री, कितने लोग खरीद रहे हैं? तो तीन लोग खरीद रहे हैं। तीन ऑप्शन में कहाँ है? मोर देन थ्री तो आंसर नहीं करोगे आप, आंसर मोर देन थ्री नहीं करेंगे। यहां पर आंसर क्या करना है, ठीक है, तो तीन लोग हैं डी के बाद, तो डी के बाद तीन हैं तो हम आंसर करेंगे नन ऑफ दीज. क्या आंसर करेंगे? None of these. Answer क्या करेंगे हम लोग? तो आंसर करेंगे यहां पर none of these, right, clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ओके, कह रहा है कि who among, who among the following is buying just after G. G के बाद कौन है भाई? जी के बाद कौन है? तो देखो जी के बाद कौन है, जी के तुरंत बाद कौन है? तो जी के बाद है सी। तो आंसर भी क्या आएगा? आंसर आएगा सी। आंसर क्या आएगा? सी, राइट। आंसर क्या हो गया? सी हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि सभी व्यक्ति को ए से आरंभ करते हुए, ए से आरंभ करते हुए बाएं से दाएं वर्णानुक्रम व्यवस्थित किया जाए तो ज्ञात कीजिए कितने व्यक्ति एक ही स्थान पर रहेंगे ए को छोड़ करके। भाई ये सिंपल क्वेश्चन आप ध्यान दो, एक क्वेश्चन इस तरीके के बनते ही हैं। कह रहा है कि if all the person are arrange in alphabetical order, arrange in alphabetical order, अब कह रहा है कि from left to right starting from A, starting from A, then find the how many person remain unchanged, ठीक है, यानी और सेम पोजीशन। तो सो हम लोग चलते हैं, लेफ्ट टू राइट करना है। अब देखो जो पहले है उसको हमेशा लेफ्ट मानते हैं, इसको क्या मानोगे आप? लेफ्ट, और इसको क्या मानोगे? राइट, ठीक है, इसको क्या मानोगे? राइट, ठीक है। अब ऐसे जब आप ऑर्डर रैंकिंग पढ़ते हो तो पता चलता है ये अपर है, ठीक है, या अहेड है, ठीक है, लोअर है, बैक है, लेफ्ट है, राइट है, ठीक है, पहले है, बाद में, ये सब आपको पता होना चाहिए। तो यहां से हम अरेंज कर लेते हैं A B C D E F G और एच। तो कितने अनचेंज, ए को तो छोड़ दो आप, ए को छोड़ देना है, तो कितने मिल गए हमको? हमको यहाँ पर केवल केवल मिल रहा है एक, यानी एच। एक ऐसा है जो अनचेंज्ड है, ये क्या है? अनचेंज्ड है, यानी ओनली वन। ऑप्शन क्या आ जाएगा? ऑप्शन आएगा ए। ऑप्शन क्या आ जाएगा? ए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा who among the following is buying exactly between D and F. तो डी और एफ के एकदम बीच में कौन है भाई जो खरीद रहा है प्रोडक्ट को? डी और एफ के बीच में, डी और एफ के बीच में। तो डी और एफ के बीच में कौन है? तो वो है बी। डी और एफ के बीच में कौन है? तो बी है। डी और एफ के बीच में कौन होगा? तो बी होगा। यहां पर आंसर क्या आएगा? ऑप्शन बी आएगा, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी और आंसर भी बी, राइट। अब आ जाओ नेक्स्ट में, क्वेश्चन नंबर 15 में यहां पर कह रहा है कि how many person are buying between E, between E and C. E और सी के बीच में कितने लोग खरीद रहे हैं? ई और सी के बीच में कितने लोग खरीद रहे हैं? देखो ई और सी के बीच में यहां पर पूछ रहा है, तो ई और सी के बीच में आप ऐसे कर लो काउंट, तो कितने होंगे? तो ये हो गया वन टू थ्री, ये तो नहीं होगा, वन टू थ्री फोर, कितने हैं? तो चार हैं। ई और सी के बीच में कितने होंगे? तो चार होंगे। ई और सी के बीच में कितने होंगे? तो यहाँ पर चार होंगे। कितने होंगे? चार। अब देख लो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या बनेगा? बी बनेगा। ऑप्शन नंबर बी क्या है यहाँ पर? एकदम करेक्ट है। ऑप्शन नंबर बी क्या है? करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अब जो अगला क्वेश्चन आ रहा है वो है आपका इनइक्वालिटीज, राइट। तो इनइक्वालिटी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सिंपल इनइक्वालिटी जरूर पूछा जाएगा। इसके अलावा कोडिंग इनइक्वालिटी भी आप सॉल्व करते रहिए क्योंकि उसकी भी पॉसिबिलिटी बन रही है। अब यहां पर देखो जो पहला क्वेश्चन इसका मिल रहा है इनइक्वालिटी का, वो क्या कह रहा है? क्वेश्चन यहां पर कह रहा है, ध्यान रखिए, क्वेश्चन यहां पर कह रहा है कि क्यू, हम कंक्लूजन की बात करें, Q is greater than S, तो हमें सबसे पहले क्या करना होता है? ध्यान रखो क्यू और एस को आप फाइंड करो, आपने फाइंड कर लिया Q is greater than S। अब देखो क्यू और एस को आपने फाइंड कर लिया, अब पहले में कह रहा है क्यू ग्रेटर एस, तो भाई क्यू ग्रेटर एस, अब ध्यान रखो यहाँ पर क्यू ग्रेटर एस की यहाँ पर पॉसिबिलिटी तो है बट ये करेक्ट नहीं है, क्योंकि या तो क्यू एस से बड़ा हो सकता है या उसके बराबर, या तो बड़ा होगा या तो बराबर होगा। अच्छा इसमें है यस बराबर है किसके? क्यू के। अगर यस बराबर है क्यू के तो भी सही नहीं है। अब यहां पर ध्यान रखो, ये यही तो बोल रहा था Q greater equal to R और इक्वल टू एस। भाई इसमें क्या बनेगा? देखो क्यू या तो बड़ा है आर से, यही तो बनेगा, और यहां पर बराबर ये बना सकते हो, राइट। एक तो ये बना सकते हो, दूसरा आप बना सकते हो क्यू जो है वो बराबर है आर से और बराबर है एस से। तो देखो इसमें निकालोगे तो क्यू और एस के बीच में बराबर आएगा, ठीक है। क्यू जो है वो बर-, बराबर है किसके, एस से, और यहाँ क्यू जो है वो बड़ा है एस से। तो क्या निकल के आता है, निकल के आएगा भाई क्यू या तो बड़ा है एस से, इधर ग्रेटर, ठीक है, एस से, और इक्वल, ग्रेटर और इक्वल। इसका मतलब यहां पर क्या लगने वाला है, तो यहां लगेगा इधर और, इधर फर्स्ट और सेकंड। तो यहां पर आंसर कौन होगा, आंसर होगा इधर और का क्या है, इधर कंक्लूजन फर्स्ट और सेकंड फॉलोज। तो यहां पर आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। यहां पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन सी करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जे, यहां पर ध्यान रखिए जे और क्यू के बीच यहां पर पूछ रहा है, किसके बीच, जे और क्यू के बीच। जे स्मॉलर देन क्यू, तो जे अब देखो यहां पर है और क्यू कहां है, यहां है, तो जे स्मॉलर देन क्यू। तो भाई देखो सिंपल सा हमें समझना है, प्रायोरिटी आप ध्यान रखो। हमने बोला है कि इस तरीके से अगर आता है, यहां पर इस तरीके से आता है, तो पहला है, दूसरा है और तीसरा है, ठीक है। तो इन तीनों में प्रायोरिटी हम किसको रखते हैं, इन तीनों में प्रायोरिटी हम पहले वाले को रखते हैं। अगर पहले के साथ दूसरा आएगा तो प्रायोरिटी पहले को रखेंगे, पहले के साथ तीसरा आएगा तो भी पहले को रखेंगे, पहले के साथ दूसरा आएगा तो भी पहले को रखेंगे। इसका मतलब है इसमें कौन है, तो इसमें है वन, थ्री और टू, टू। प्रायोरिटी पहले को रखेंगे, पहला यहां दिया है मतलब ये कंक्लूजन सही है। यहां देखो यल और आर, तो यल और आर को ध्यान रखो, यल और आर के बीच में अपोजिट साइन, अपोजिट साइन ऐसे बोलते हैं जब जो सिंबल है, जो सिंबल है उनका फेस अपोजिट डायरेक्शन में हो। देखो अपोजिट साइन आप पहचानो किसी भी दो एलिमेंट के बीच में, जैसे यल और आर है तो उसके बीच में अगर साइन ऐसा दिख जाए या ऐसा दिख जाए या साइन ऐसा दिख जाए या साइन ऐसा दिख जाए तो ये सब क्या है, अपोजिट हैं। या एल और आर के बीच में ऐसे भी साइन आपको मिल जाए तो भी अपोजिट हैं। कुछ इस तरीके के साइन, कुछ इस तरीके के साइन, कुछ इस तरीके के साइन अगर आपको मिल रहे हैं तो ये कैसे साइन माने जाएंगे, अपोजिट साइन। इन दोनों के बीच में जो रिलेशन बनेगा वो नो रिलेशन बनता है। कैसा बनता है, नो रिलेशन। नो रिलेशन में केवल केवल हम पॉसिबिलिटी लगा सकते हैं, इधर ग्रेटर और स्मॉलर और इक्वल। कोई इंडिविजुअल पूछा जाएगा तो वो गलत माना जाएगा। यहाँ इंडिविजुअल पूछा गया इसलिए ये गलत है। क्या है, ये गलत है, राइट। इनमें से कोई एक दो भी पूछा जाएगा तो गलत है, क्योंकि यहाँ पर स्मॉलर और इक्वल दोनों है। तो यहाँ पर ओनली कंक्लूजन वन आएगा, ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज। तो यहाँ पर आंसर क्या आ गया, ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
देखो आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे यहां पर दिया हुआ है कि जी और क्यू, जी और जी और एक्स, तो जी कहाँ है भाई, जी यहां है और एक्स यहां है, और यहां पर ग्रेटर पूछ रहा है, मतलब ये हो गया सही। कैसे सही हो गया, तो देखो इन दोनों में प्रायोरिटी आप इसको देते हो, यहां आया है बिल्कुल सही। अब देखो ओ और एम को चेक कर लो, ओ और एम, ओ और एम, तो ओ और एम के बीच में कोई अपोजिट साइन है क्या, तो नहीं, कोई अपोजिट साइन नहीं है। तो यहाँ पर देखो वन है, थ्री है, वन है, और यहाँ पर टू है और यहाँ पर थ्री है, तो भाई प्रायोरिटी तो वन को ही दोगे। वन अगर यहाँ पर है तो ये कंक्लूजन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो ओ ग्रेटर एम सही है, पहला भी कंक्लूजन सही है और दूसरा भी सही है, मतलब यहाँ पर बोथ कंक्लूजन यहाँ पर क्या होंगे, फॉलो करेंगे, बोथ कंक्लूजन यहाँ पर फॉलो करेंगे, राइट। आंसर क्या आ गया, answer option number five. Next question, next question देखो ये जो क्वेश्चन आपको मिल रहा है ये क्वेश्चन ऑर्डर रैंकिंग का एक क्वेश्चन है, राइट। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग आंसर कर पा रहे होंगे। चलिए आंसर करिए फटाफट, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि एक पंक्ति में नरेंद्र दाएं से कितने पर है, सातवें पर है। देखो अगर ये एक लाइन है तो ये आपका लेफ्ट है और ये क्या है, राइट है। जो नरेंद्र है वो दाएं से कितने पर है, सातवें पर। तो भाई ऐसे मान लो कि ये यहां पर होगा नरेंद्र और कितने पर है, ये सातवें पर है। और कह रहा है कि उसी पंक्ति में नागेंद्र है, ये ध्यान रखना, ये नरेंद्र है और एक नागेंद्र है, उसका स्थान बाएं से छठवां है। बाएं से कितना है इसका, छठवां, मान लो यहां है ये, ठीक है, मान लो मैंने कहा है, ध्यान रखना, मान लो यहां पर है। और कितने पर है ये, ये नागेंद्र है, ये कौन है, नागेंद्र, ये छठवां है। तो बताइए कुल, बताइए कुल पंक्तियों की संख्या कितनी है, कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है। मैं भी सोच रहा हूं ये कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है। कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है, कह रहा है कि in a row Narendra is seventh from the right and in the same row, same row, same row Nagendra is sixth from the left, right. Then tell what is the total number of people, total number of people. अब यहां पर ध्यान रखना, आपको ओवरलैप नॉन ओवरलैप पता होना चाहिए। मैंने यहां पर क्यों बोला था कि मान लो ये इतने पर है, क्योंकि एक और पॉसिबिलिटी इसकी बन सकती है। तो ये तो इसका केस वन है, ये क्या है, केस वन है। अगर हम केस टू की बात करें तो क्या हो सकता है, देखो केस वन तो ऐसा बनेगा, ठीक है। केस वन जब ऐसा बनेगा तो हम ऐसा भी मान सकते हैं कि बीच में कोई ना कोई होगा, क्या मान सकते हैं, बीच में कोई ना कोई होगा। अब यहां पर ध्यान दो, केस टू तो ऐसा भी तो हो सकता है, ऐसा यहां पर नागेंद्र आ जाए, कौन है नागेंद्र सिक्स पर, और जो नरेंद्र है, कौन नरेंद्र, यहां पर आ जाए सेवंथ पर, तो यहां भी कोई ना कोई होगा बीच में, कितना होगा, कोई ना कोई होगा, ठीक है। अब यहां पर क्या मिसिंग है, यहां पर मिसिंग है कि अगर हमको टोटल दिया जाता, क्या दिया जाता, टोटल। अब कहता है in a row of twenty people, thirty people, fifty people, ऐसा कुछ दिया होता तो इसका आंसर आप कंफर्म बता पाते। बट अभी यहां पर आंकड़े तो अधूरे ही आ रहे हैं। आंकड़े कैसे आ रहे हैं, अधूरे आ रहे हैं। आंसर आएगा कांट बी डिटरमाइंड। आंसर क्या बनेगा यहां पर, आंसर बनेगा कांट बी डिटरमाइंड। आंसर क्या बनेगा, कांट बी डिटरमाइंड। अब ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि देखो ये या तो आपको ये पता होता कि यहां बीच में कितने हैं, या तो आपको ये पता होता, ध्यान रखो यहां पर कुल व्यक्तियों की संख्या ही पूछ रहा है, ये बीच में कितने हैं ये आपको पता होता है, या तो अगर ये मिड वाला पूछता तो यहां पर जैसा मैंने बताया कि टो इन अ रो आप कितने हैं वो बता देता, तो यहां पे मिड वाला हम बता लेते, ठीक है। तो यहां पर क्वेश्चन ऐसा बनेगा, यहां पर ये अगर मिसिंग है, मिड वाला मिसिंग है, यहां पर जो मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया ये मिसिंग है, इसका मतलब आंसर क्या बनेगा, कांट बी डिटरमाइंड। आप एग्जैक्टली बता नहीं सकते कि इस रो में टोटल कितने लोग होंगे या कितने व्यक्ति होंगे, कितने पीपल होंगे, ये हम कंफर्म बता नहीं सकते हैं। I hope ये आपको समझ आया होगा। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन जो लिया गया है वो हमने लिया है स्टेटमेंट कंक्लूजन से, ठीक है। तो आप इसका फटाफट आंसर करिएगा, ठीक, आप इसका फटाफट आंसर करिएगा। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि समाचार पत्रों के नियम वाचन से सामान्य ज्ञान की वृद्धि होती है। भाई सिंपल सी बात है, अगर आप सामान्य समाचार पत्र, समाचार पत्रों के नियम नियमित वाचन, ध्यान रखिए नियमित वाचन से सामान्य ज्ञान की वृद्धि होती है। Regular reading of newspaper increase general knowledge. अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो सिंपल सी बात है कि आपका नॉलेज तो गेन होगा, वो भी कौन सा, जनरल नॉलेज। आपको पता होगा कि कब क्या, कहाँ, कैसे क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, किस कंट्री में क्या चल रहा है, किस स्टेट में क्या चल रहा है, किस पार्टी का क्या चल रहा है, ये सब आपका पता होगा कि सरकार में क्या चल रहा है, क्योंकि आप डेली न्यूज पढ़ रहे हैं। डेली क्या कर रहे हैं, समाचार पत्रों का आप नियमित वाचन कर रहे हैं, उसको आप पढ़ रहे हैं। तो ये सिंपल सा है कि आपको उस चीज का नॉलेज होगा। जैसे मैं कहूं कि आप डेली आप डेली Reasoning पढ़ रहे हैं, आप डेली Reasoning का मॉक टेस्ट दे रहे हैं, इसका मतलब आपको उसमें नॉलेज होगा। आप जो भी काम नियमित करते हैं उसमें आपका नॉलेज बढ़ता है, राइट। तो सिंपल इसीलिए कहा गया है कि अगर आप नियमित पढ़ाई करें या नियमित कोई भी काम करें तो उसमें सक्सेस आपको मिलेगी मिलेगी। आप देखो यहां पर क्या कह रहा है कि पहला जो कंक्लूजन है, कह रहा है कि समाचार पत्रों में बहुत ही सामान्य ज्ञान की, बहुत सी सामान्य ज्ञान की जानकारी होती है। यहां पर आ, इसमें कह रहा है कि newspaper contain a lot of general knowledge information. बात तो ठीक कह रहा है कि भाई न्यूज़पेपर में बहुत सी सामान्य ज्ञान की जानकारियां मिलती हैं, पॉइंट तो ठीक है। न्यूज़पेपर में और क्या होता है, आपको सामान्य ज्ञान मिलेगा, जनरल नॉलेज आपको मिलेगा। अच्छा, दूसरा क्या कह रहा है, पहला पॉइंट तो ठीक लग रहा है, दूसरे में कह रहा है कि देखो कंक्लूजन का मतलब क्या है। कंक्लूजन का मतलब है कि आप ध्यान रखिए, आप स्टेटमेंट से कंक्लूड कर पा रहे हो इसको, इस स्टेटमेंट से क्या है, एक रिजल्ट निकल के आ रहा है कि ऐसा होगा, ठीक है। कोई यहां पर अजम्पशन नहीं लगाना है कि ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता नहीं, ऐसा है, राइट। आगे इसमें कह रहा है कि कंक्लूजन नेक्स्ट है, कह रहा है सामान्य ज्ञान की वृद्धि, सामान्य ज्ञान की वृद्धि से जीवन में सफलता मिलती है। देखो यहां पर ध्यान रखना, जीवन में सफलता मिलती है ये आप श्योर नहीं हो, बट आप ध्यान रखना इसमें अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो सामान्य ज्ञान में वृद्धि होगी, इसमें आप श्योर रहोगे। तो जहां पर आप श्योर रहोगे, जहां निश्चित रहेगा, वो कंक्लूजन बनेगा। तो ये तो कंक्लूजन नहीं बनेगा, ये कंक्लूजन आपका नहीं है। अब देखो क्यों नहीं है, क्योंकि जीवन में सफलता मिलती है ऐसा जरूरी नहीं है। बहुत लोग ऐसे हैं डेली चौराहे पर बैठेंगे और न्यूज़पेपर पढ़ेंगे। अब वो दिन भर न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो भाई कौन सी वहां पे उनके, उनके जीवन में सफलता मिल रही है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि उनके जीवन में सफलता मिले अगर वो डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो या सामान्य ज्ञान को पढ़ रहे हो। बहुत लोगों को सामान्य ज्ञान की नॉलेज रहेगी लेकिन जीवन में सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी ऐसा जरूरी नहीं है। तो यहाँ पर केवल केवल पहला आपका सही है, तो यहाँ पर क्या आएगा, केवल एक अंतर्निहित है। आपका आंसर क्या बनेगा, आपका आंसर बनेगा केवल एक अंतर्निहित है, राइट। सो आज का सेशन हम लोग यहीं पर खत्म करेंगे और अगले सेशन में हम लोग जब मिलेंगे तो अगले सेशन में जो हम बातें करेंगे वो हम करेंगे नेक्स्ट एक नया पेपर सेट लेके आएंगे और उसमें हम डिटेल में बातें करेंगे। सो, आप लोग बिल्कुल लगातार पढ़ाई करते रहिए, जब तक आप लगातार पढ़ाई नहीं करेंगे तब तक सफलता मिलने वाली नहीं है। देखिए सफलता का केवल एकमात्र ही एक कहें कि एकमात्र रीजन ये होता है कि आप उसमें लगातार बने रहिए। केवल ऐसा नहीं है कि जब वैकेंसी आए तभी आप बने रहें। भाई वैकेंसी आएगी बने रहेंगे तो कंपटीशन में आप पीछे रह जाएंगे। ध्यान रखिएगा, एग्जाम हमेशा आगे के बारे में आपको सोचना है, एग्जाम में आगे के बारे में सोचना है, ठीक है। हमेशा वो दो कदम आगे रहेगा, आपको चार कदम आगे रहना तो आपको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ेगी। सो, इस सेशन को यहीं खत्म करते हैं। Thank you so much. अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा है तो शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.